हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज की 25 मुख्य बड़ी खबरों को। बोकारो में मुहर्रम पर बड़ा हादसा, चार की मौत, तेरह घायल, मृतक परिवार को दो लाख पारिवारिक लाभ और पीएम आवास मिला, घायलों को एक लाख का मुआवजा। मुहर्रम के दौरान झारखंड के बोकारो में बड़ा हादसा हुआ है। इस हादसे में चार लोग की मौत हो गई है। बोकारो जिला के पेटरवार थाना क्षेत्र के खेतकों में मुहर्रम का ताजिया ग्यारह हजार वोल्ट वाली हाईटेंशन तार की चपेट में आ गया। इस हादसे में चार लोग की मौत हो गई, वहीं तेरह लोग गंभीर रूप से घायल हैं। ये सभी लोग ताजिया को इमामबाड़ा शिफ्ट करने जा रहे थे। इस घटना में घायल लोगों और मृतक के परिजनों को मुआवजा, पारिवारिक लाभ और जो है पीएम आवास सीएम की ओर से दिया गया है। इसके तहत घायल परिवार को एक लाख रुपए दिया गया है। वहीं मृतक परिवार को दो लाख रुपए का चेक, पारिवारिक लाभ के तहत बीस हजार रुपए और पीएम आवास दिया गया है। बेरमो के विधायक अनूप सिंह ने बताया है कि सभी पीड़ित परिवार को चेक सौंप दिया गया है। घटना सुबह लगभग साढ़े पाँच बजे की बताई जा रही है। इधर घायलों का बोकारो डीवीसी अस्पताल में चिकित्सकों द्वारा प्राथमिक इलाज करने के बाद बेहतर उपचार के लिए बोकारो के बीजीएच अस्पताल रेफर कर दिया गया है। सात लोगों की स्थिति गंभीर बनी हुई है। मरने वालों में आसिफ रजा इक्कीस वर्षीय, एनामुल रब पैंतीस वर्षीय, गुलाम हुसैन अठारह वर्षीय और साजिद अंसारी अठारह वर्षीय शामिल हैं। हादसे को लेकर मुख्यमंत्री hemant soren ने भी ट्वीट कर जो है शोक जताया है और सभी घायलों के शीघ्र जो है स्वस्थ होने की कामना की है। निम्न दबाव क्षेत्र बाधित होने से नहीं हो रही झारखंड में बारिश, लेकिन आज से अगले तीन दिनों तक झारखंड में होगी जमकर बारिश। राजधानी समेत झारखंड में अच्छी बारिश के पूर्व अनुमान के बावजूद बारिश नहीं हो रही। इसका कारण पिछले दिनों खाड़ी पर बने निम्न दबाव का आगे बढ़ने के मार्ग में व्यवधान होना है। ऊपरी वातावरण में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस और कुछ मानसून टर्म के प्रभाव से यह सिस्टम जोर नहीं पकड़ पाया। अब यह उल्टी दिशा में खाड़ी की ओर बढ़ रहा है। इससे खाड़ी में एक और सिस्टम बनने की संभावना व्यक्त की गई है। इससे झारखंड में अच्छी बारिश होगी। मौसम विभाग ने ताजा पूर्वानुमान जारी किया है। इसमें आज तीस जुलाई से दो अगस्त तक प्रदेश के सभी हिस्सों में बारिश होने का अनुमान है। इस दौरान कहीं-कहीं भारी बारिश होने का अलर्ट भी जारी किया गया है। राज्य में पूर्व अनुमान के विपरीत पिछले चौबीस घंटे के दौरान मानसून कमजोर रहा। कई दिनों से बारिश नहीं हो रही है। विगत कई पूर्व अनुमान गलत साबित हुए। राज्य के कुछ क्षेत्रों में हल्की बारिश हुई। मानसून की इस बेरुखी से झारखंड में अब अकाल की स्थिति और स्पष्ट होने लगी है। ऐसे में आने वाले समय में पूरे राज्य में बारिश होने का ताजा पूर्व अनुमान भी अधर पर लटका हुआ है। लेकिन जिस तरह से अनुमान लगाया गया है कि दो अगस्त तक बारिश होगी, अगर वह सही साबित होती है तो आज से लेकर दो अगस्त तक झारखंड में अच्छी बारिश होने का अनुमान है। कई क्षेत्रों में भारी बारिश का अलर्ट भी जारी किया गया है। तो आप सावधान रहें, सतर्क रहें और सुरक्षित रहें।
झारखंड में वज्रपात से घायल दो महिलाओं की मौत, वक्त पर नहीं मिली थी एम्बुलेंस, ग्रामीणों में आक्रोश। गुमला के चैनपुर थाना क्षेत्र के मालम हरिजन टोली गांव में शनिवार की देर शाम वज्रपात की चपेट में आने से दो महिलाएं घायल हो गई थी। समय पर एम्बुलेंस नहीं मिलने के कारण इन घायलों को अस्पताल नहीं ले जाया जा सका। इससे दोनों महिलाओं की मौत हो गई। मृतकों में सबीना कुमारी और उर्मिला देवी शामिल हैं। काफी देर बाद भी अस्पताल से एम्बुलेंस नहीं भेजी गई। इसके बाद इस हादसे की सूचना पुलिस को दी गई। आखिरकार पुलिस के अधिकारी अपनी गाड़ी लेकर गांव पहुंचे। इसके बाद दोनों घायल महिलाओं को अस्पताल ले जाया जा रहा था, लेकिन रास्ते में ही दोनों महिलाओं ने दम तोड़ दिया। इससे ग्रामीणों में काफी नाराजगी है। वज्रपात की चपेट में आने के बाद साढ़े छह बजे चैनपुर अस्पताल को फोन कर एम्बुलेंस भेजने की मांग की गई थी, परंतु दो घंटे बाद भी एम्बुलेंस नहीं भेजी गई। घायलों की जान बचाने के लिए दोनों को गोबर के ढेर में रखा गया था। अस्पताल से मदद नहीं मिलने के बाद लोग गांव में ही गाड़ी की व्यवस्था करने में लगे रहे, लेकिन अस्पताल से एम्बुलेंस नहीं भेजी गई। थक हार कर ग्रामीणों ने इस हादसे की सूचना पुलिस को दी। पुलिस ने तत्परता दिखाई और गाड़ी लेकर पहुंची। इसके बाद उन्हें अस्पताल ले जाया जा रहा था, लेकिन काफी देर हो जाने के कारण रास्ते में ही दोनों महिलाओं ने दम तोड़ दिया। पारा शिक्षक आकलन परीक्षा, राज्य भर के पारा शिक्षक मानदेय बढ़ोतरी के लिए आज देंगे परीक्षा। झारखंड के पारा शिक्षकों, सहायक अध्यापकों की पहली आकलन परीक्षा आज 30 जुलाई को होगी। इसकी तैयारी झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने पूरी कर ली है। राज्य में सभी जिलों में इक्यासी परीक्षा केंद्र अंगीभूत और बीएड कॉलेज में बनाए गए हैं। राज्य में लगभग सैंतालीस हजार पारा शिक्षक हैं जो टेट पास नहीं हैं। इनमें से तैंतालीस हजार शिक्षकों ने आवेदन जमा किया है। शेष बचे करीब चार हजार पारा शिक्षकों के सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन नहीं होने की वजह से आकलन परीक्षा में आवेदन जमा नहीं हो सके हैं। प्रावधान के अनुसार आकलन परीक्षा में वही शामिल हो सकते हैं जिनके प्रमाण पत्र सत्यापन की प्रक्रिया पूरी हो गई है। राज्य में कुल इकसठ हजार एक सौ अड़तालीस पारा शिक्षक कार्यरत हैं। इनमें से चौदह हजार बयालीस पारा शिक्षक टेट यानी शिक्षक पात्रता परीक्षा पास हैं, जिन्हें आकलन परीक्षा में बैठने की जरूरत नहीं है। सफल होने पर शिक्षकों का मानदेय दस प्रतिशत तक बढ़ेगा। जो शिक्षक परीक्षा में सफल नहीं होंगे उन्हें परीक्षा पास करने के लिए तीन और अवसर दिए जाएंगे। शिक्षकों के लिए कुल चार आकलन परीक्षा होगी। शिक्षक अगर परीक्षा में शामिल नहीं होते हैं तो उनका एक अवसर समाप्त माना जाएगा। परीक्षा में सफल नहीं होने पर भी शिक्षकों की सेवा बनी रहेगी, लेकिन उनके मानदेय में बढ़ोतरी नहीं होगी। ओमान में फंसे झारखंड के छह प्रवासी मजदूरों ने वतन वापसी की लगाई गुहार। गिरिडीह, बोकारो और हजारीबाग के छह प्रवासी मजदूर मुस्लिम देश ओमान में एक प्राइवेट कंपनी में पिछले कुछ महीनों से बंधक बने हुए हैं। इन मजदूरों के परिजनों ने इस मामले की जानकारी मिलने के बाद अब राज्य व केंद्र सरकार से उन्हें वापस लाने की गुहार लगाई है। प्रवासी मजदूरों के लिए काम करने वाले सामाजिक कार्यकर्ता सिकंदर अली ने भी राज्य सरकार से अपील की है कि ओमान देश की राजधानी मस्कट में एक प्राइवेट कंपनी में फंसे इन मजदूरों की स्वदेश वापसी की व्यवस्था राज्य सरकार करे। जानकारी के अनुसार गिरिडीह के बगोदर के महोरी गांव निवासी किशोर महतो, बोकारो के पेक निवासी युगल महतो और हजारीबाग के नेरकी गांव के संजय महतो के अलावा अलग अलग गांव के दिनेश महतो, अर्जुन महतो शामिल हैं। छह मजदूर जिस निजी कंपनी में नजरबंद हैं, उस कंपनी में सारे मजदूर पिछले साल दिसंबर में मोबाइल टावर लगाने गए थे। इसके बाद से इन्हीं मजदूरों को कंपनी ने बंधुआ मजदूर बनाते हुए इनका पासपोर्ट जब्त कर लिया है। मजदूरों को पाँच महीने से वेतन भी नहीं दिया गया है। इन मजदूरों ने कंपनी में कार्यरत दूसरे कर्मियों के मोबाइल से एक वीडियो भेजकर मामले की जानकारी अपने परिजनों को दी है और भारत वापसी की गुहार भारत सरकार और राज्य सरकार से लगाई है। भाजपा की केंद्रीय टीम में हुआ बदलाव, झारखंड के दो नेताओं को मिली जिम्मेदारी। रघुवर दास राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और आशा लकड़ा बनी राष्ट्रीय सचिव। लोकसभा चुनाव 2024 को देखते हुए भारतीय जनता पार्टी ने अपने केंद्रीय टीम में फेरबदल किया है। इस चुनाव को साधने के लिए केंद्रीय कमेटी में झारखंड के दो नेताओं को अहम जिम्मेदारी सौंपी गई है। झारखंड की चौदह लोकसभा की सीटों में जीत हासिल करने के लिए भाजपा तमाम तैयारियां कर रही है। इसी क्रम में झारखंड में बाबूलाल मरांडी को प्रदेश उपाध्यक्ष का पद सौंपा है। अब केंद्रीय कमेटी में राज्य के दो नेताओं को जगह मिली है। इसमें पूर्व सीएम रघुवर दास को एक बार फिर राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाया गया है। वहीं रांची नगर निगम की मेयर आशा लकड़ा को राष्ट्रीय सचिव की जिम्मेदारी सौंपी गई है। पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष ने लिस्ट भी जारी कर दी है। बोकारो की घटना पर सीएम ने जताया दुख, कहा इस विकट घड़ी में साथ हूं। बोकारो थर्मल के पेटरवार प्रखंड के खेतकों में हुए हृदय विदारक घटना से पूरे राज्य में मुहर्रम के पर्व में मातम जैसा माहौल हो गया। जिन लोगों के परिजन करंट की चपेट में आए हैं, उनके परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। मुख्यमंत्री hemant soren ने भी घटना पर दुख जताया है। उन्होंने ट्वीट कर कहा है कि बोकारो जिले के खेतकों में Mohharam juloos के दौरान दुर्घटना से चार लोगों की मृत्यु और दस लोग के घायल होने का दुखद समाचार मिला। परमात्मा दिवंगत आत्माओं को शांति प्रदान कर शोकाकुल परिजनों को दुख या विकट घड़ी सहन करने की शक्ति दे। जिला प्रशासन की देखरेख में घायलों का इलाज चल रहा है। सभी घायलों के शीघ्र स्वस्थ लाभ की कामना करता हूं। पेड़ के नीचे खड़े दो युवक आए ठनके की चपेट में, एक की मौत, एक गंभीर, बुझ गया घर का इकलौता चिराग। झारखंड के बोकारो में शनिवार को पेटरवार थाना इलाके के मायापुर पंचायत अंतर्गत श्याम लता गांव में ठनका की चपेट में आकर युवक महेंद्र हांसदा की मौत मौके पर ही हो गई, जबकि घटना में उसका मौसेरा भाई भीम कुमार मुर्मू गंभीर रूप से घायल हो गया। घटना लगभग ग्यारह बजे दिन की है। जानकारी के अनुसार पेटरवार थाना इलाके के मायापुर पंचायत अंतर्गत श्यामलता गांव स्थित जहराटांड़ के निकट उलगड्डा पंचायत के बंडुगरी गांव निवासी महेंद्र हांसदा एवं पेटरवार थाना इलाके के चोरवा बेड़ा गांव निवासी भीम कुमार मुर्मू एक महुआ पेड़ के नीचे बारिश से बचने के लिए खड़े थे। इसी बीच पेड़ पर ठनका गिरा। इसके चलते महेंद्र हांसदा की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि भीम कुमार मुर्मू गंभीर रूप से घायल हो गया। दोनों को जो है सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पेटरवार लाया गया, जहां पर चिकित्सक ने महेंद्र को मृत घोषित कर दिया। वहीं हादसे में गंभीर रूप से घायल भीम मुर्मू को सदर अस्पताल बोकारो रेफर कर दिया गया। हालांकि घटना की सूचना के एक घंटे बाद भी एम्बुलेंस अस्पताल नहीं पहुंचा। दूसरे माध्यम से स्वजन अस्पताल लेकर गए।
सुभाष मुंडा के घर पहुंचे रघुवर दास, कहा थोड़ी भी शर्म बची है तो सीबीआई जांच कराई मुख्यमंत्री। माकपा नेता सुभाष मुंडा की हत्या के बाद पूरे राज्य में आक्रोश का माहौल है। भाजपा के नेता लगातार सीबीआई जांच की मांग कर रहे हैं। इसी कड़ी में पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास शनिवार को सुभाष मुंडा के परिजनों से मिलने उनके घर पहुंचे। इस दौरान उन्होंने बात करते हुए कहा कि हेमंत सोरेन की सरकार में लगातार आदिवासियों की हत्या हो रही है। राज्य में सरकार नाम की कोई चीज नहीं है। इस राज्य में माफिया गिरोह और संगठित अपराध गिरोह की समानांतर सरकार चल रही है। सुभाष मुंडा की हत्या की जांच सीबीआई से कराने की अनुशंसा रघुवर दास ने हेमंत सरकार से की है। आगे रघुवर दास ने कहा कि जब मेरी सरकार थी तब अपराधी हो या नक्सली बिल में घुसे रहते थे। आज राज्य में अराजकता की स्थिति है। अगर मुख्यमंत्री को थोड़ा भी शर्म होगा तो वह सीबीआई जांच कराएंगे। इन मुद्दों को लेकर आज कांग्रेस भवन रांची में आईएनडीआईए की बैठक 30 जुलाई यानी आज दोपहर साढ़े बारह बजे प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय कांग्रेस भवन रांची में Indian National Developmental Inclusive Alliance INDIA के सभी घटक दलों की बैठक आहूत की गई है। बैठक में मणिपुर की घटना के खिलाफ रणनीति तैयार की जाएगी, साथ ही कई मुद्दों पर गहन चर्चा होगी। इसके बाद दो बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस किया जाएगा। इसकी जानकारी प्रदेश कांग्रेस कमेटी के महासचिव सह प्रवक्ता राकेश सिन्हा ने दी है। पंचायत प्रतिनिधियों के मानदेय व टीए डीए के लिए 10 करोड़ जारी। झारखंड में पंचायत प्रतिनिधियों त्रिस्तरीय के मानदेय भुगतान और टीए डीए के लिए दिशा निर्देश जारी हुआ है। पंचायती राज निदेशालय झारखंड ने इस संबंध में सभी जिलों के डीडीसी को लेटर जारी किया है। इसमें बताया गया है कि पंचायतों के निर्वाचित जनप्रतिनिधियों का मानदेय, दैनिक भत्ता और यात्रा भत्ता का भुगतान करने के लिए तेरह करोड़ रुपए दिए गए हैं। उपावंटन की गई राशि चौबीस जिलों के लिए दस करोड़ तिरसठ लाख छियासठ हजार रुपये है। इस राशि का उपयोग वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए किया जाना है। पंचायती राज निदेशालय के अनुसार मानदेय और अन्य भत्ते की निकासी के व्ययन पदाधिकारी डीडीसी होंगे। डीडीसी जिला परिषद के अध्यक्ष व उपाध्यक्ष मानदेय की निकासी करेंगे। वहीं निर्धारित प्रावधान और फॉर्मेट के आधार पर जो प्रखंड विकास पदाधिकारी, प्रमुख, उप प्रमुख तथा मुखिया, उप मुखिया को मानदेय की निकासी के लिए जिम्मेवार बनाया गया है। आवंटित राशि खर्च नहीं होने की स्थिति में शेष राशि मार्च 2024 के पहले सप्ताह तक पंचायती राज विभाग झारखंड को वापस करनी होगी। स्वास्थ्य बीमा हेल्थ कार्ड को लेकर झारखंड सरकार के कर्मचारी नाराज, मुख्यमंत्री को चिट्ठी लिखकर ये रखी मांग। राज्य सरकार अपने कर्मचारियों को स्वास्थ्य बीमा का लाभ देकर जहां क्रेडिट लेने की कोशिश में है, तो वहीं दूसरी ओर इससे लाभान्वित होने वाले कर्मचारी सरकार के इस फैसले से खुश नहीं दिख रहे हैं। हालत यह है कि सरकार के इस फैसले पर कर्मचारी संघ ने पुनर्विचार करने का आग्रह किया है। झारखंड राज्य कर्मचारी महासंघ ने इस संबंध में मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर पूर्व से दिए जा रहे एक हजार रुपये प्रतिमाह चिकित्सा भत्ता की राशि जारी रखने का आग्रह किया है। साथ ही हेल्थ कार्ड को विकल्प के तौर पर रखने की भी मांग की है।
सुभाष मुंडा की हत्या लाल झंडे को कमजोर करने की साजिश, दोषियों को जल्द मिले सजा। पूर्व सांसद डॉक्टर रामचंद्र डोम, सीपीएम के पोलित ब्यूरो सदस्य व पूर्व सांसद डॉक्टर रामचंद्र डोम ने सुभाष मुंडा हत्याकांड के हर पहलू की जांच कराए जाने और दोषियों को समय सीमा के अंदर गिरफ्तार कर उन्हें सजा दिलाए जाने की मांग की है। उन्होंने कहा कि यह लाल झंडे को कमजोर करने की गहरी साजिश है। वे पार्टी के राज्य कार्यालय में प्रेस को संबोधित कर रहे थे। सीडीपीओ के लिए आवेदन की प्रक्रिया जारी। झारखंड में सीडीपीओ यानी कि बाल विकास परियोजना पदाधिकारी के चौसठ पद पर नियुक्ति के लिए आवेदन की प्रक्रिया जारी है। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 16 अगस्त है, जबकि 18 अगस्त तक उम्मीदवार फीस जमा कर सकते हैं। परीक्षा कब होगी, आयोग ने फिलहाल इसकी घोषणा नहीं की है, लेकिन अगर आप आवेदन से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी लेना चाहते हैं तो आयोग के हेल्पलाइन नंबर nine four three one three zero one six three six या फिर nine four three one three zero one four one nine पर सुबह दस बजे से शाम पाँच बजे तक कॉल कर सकते हैं। सोशल मीडिया पर प्रसारित एक वीडियो को लेकर जेएमएम ने अरगोड़ा थाने में दर्ज करवाया शिकायत। झारखंड मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय प्रवक्ता मनोज कुमार पांडे ने अरगोड़ा थाने में एक आवेदन देकर भौकाल टीवी नामक यूट्यूब चैनल व फेसबुक चैनल के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का आग्रह किया है। आवेदन में कहा गया है कि राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो एवं पेयजल मंत्री मिथिलेश ठाकुर के बारे में आपत्तिजनक, अनर्गल और अमर्यादित भाषा का प्रयोग करते हुए एक वीडियो भौकाल टीवी के यूट्यूब चैनल और फेसबुक में प्रसारित किया गया है। उस वीडियो में मुख्यमंत्री का नाम लेकर काफ़ी जो है अमर्यादित एवं आपत्तिजनक तथ्यों को परोसा गया है, जो कि बहुत ही खेद का विषय है। झारखंड में नहीं घटेगा अल्पसंख्यक विद्यालय के शिक्षकों का वेतन, पूर्व का आदेश बहाल। झारखंड में 30 अगस्त 2022 से पूर्व गैर सरकारी सहायता प्राप्त अल्पसंख्यक सहित प्रारंभिक विद्यालय विद्यालयों में नियुक्त शिक्षकों को अब पुराने वेतनमान के अनुसार वेतन मिलेगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा इस संबंध में पूर्व में जारी पत्र में संशोधन किया गया है। शिक्षा विभाग ने इस संबंध में शुक्रवार को पत्र जारी कर दिया है। शिक्षा सचिव द्वारा सभी जिला शिक्षा अधीक्षक को जारी पत्र के अनुसार वेतन भुगतान की प्रक्रिया पूरी करने को कहा गया है। ऐसे में राज्य के अल्पसंख्यक विद्यालयों में 30 अगस्त 2022 से पूर्व नियुक्त शिक्षकों को अब 9,300 से चौंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये का वेतनमान व बयालीस सौ रुपये का ग्रेड पे मिलेगा, जबकि शिक्षा विभाग द्वारा शिक्षकों का वेतनमान बावन सौ रुपये से जो है बीस हज़ार दो सौ रुपये कर दिया गया था। विभागीय पत्र में कहा गया है कि यह संबंधित जिला शिक्षा अधीक्षक की जवाबदेही होगी कि प्रत्येक ऐसी नियुक्ति के मामले में स्वीकृत पद जो है प्रकाशित विज्ञापन में पद की योग्यता एवं वेतनमान को देखेंगे। देश की पहली हाइड्रोजन ईंधन जमशेदपुर में अब हाइड्रोजन ईंधन से दौड़ेगी गाड़ियां, तीन सौ चौवन करोड़ से ज्यादा का होगा निवेश। जमशेदपुर में देश की पहली हाइड्रोजन ईंधन से जुड़े उद्योग की स्थापना को लेकर झारखंड सरकार ने सहमति दे दी है। इस पहल के बाद अब देश में पेट्रोल, डीजल और बैटरी के साथ साथ जल्द हाइड्रोजन ईंधन से भी वाहन चलेंगे।
झारखंड में मेडिकल की पढ़ाई जेब पर हुई भारी, काउंसलिंग के समय ही लगेंगे दो लाख तक सिक्योरिटी मनी, पहली बार निकला आदेश। एक अगस्त से झारखंड के मेडिकल कॉलेजों के एमबीबीएस और बीडीएस कोर्स में दाखिले के लिए काउंसलिंग शुरू हो रही है। इस साल काउंसलिंग में शामिल होना ही महंगा कर दिया गया है। राज्य में पहली बार ऐसा हो रहा है जब एडमिशन काउंसलिंग में शामिल होने के लिए सिक्योरिटी मनी देना होगा या सिक्योरिटी मनी दो लाख रुपए तक है। ऐसे में झारखंड से मेडिकल की पढ़ाई का खर्च तो छोड़िए, काउंसलिंग में शामिल होना ही जेब पर भारी पड़ रहा है। झारखंड कंबाइंड एग्जामिनेशन बोर्ड ने अपने नोटिफिकेशन में यह स्पष्ट कर दिया है कि इस सिक्योरिटी मनी के बिना एडमिशन की प्रक्रिया में शामिल होना संभव नहीं होगा। रांची के दलादली चौक पर दुकानदारों से दुकान बंद रखने की अपील, पैदल मार्च कर स्थानीयों ने जताया आक्रोश। सुभाष मुंडा के दोनों भाई दलादली चौक पर मार्च कर दुकानदारों से अपील कर रहे हैं कि वह अपनी दुकानों को बंद रखे। स्थानीय लोगों के साथ मार्च कर रहे दोनों भाइयों का कहना है कि घटना को कई दिन बीत गए हैं, लेकिन अब तक अपराधियों की धरपकड़ नहीं हुई है। इस वजह से यह पैदल मार्च कर अपील की जा रही है। दुकानदार स्वतः अपनी दुकानों को बंद रखे। दरअसल शनिवार को दलादली चौक पर बाजार लगता है, जिससे नहीं लगने दिया गया। इधर रांची पुलिस ने शहर के अलग अलग थाना क्षेत्र से 45 जमीन कारोबारियों को उठाया है। नगड़ी, कांके और मांडर थाना में रखकर इनसे पूछताछ चल रही है। दरअसल पुलिस ने हाल के दिनों में हाईकोर्ट के आदेश पर ऐसे जमीन कारोबारियों की लिस्ट बनाई थी जो आए दिन विवाद में रहते हैं। उसी लिस्ट के आधार पर जमीन कारोबारियों को उठाया गया है। इनके अलावा पुलिस कुछ ऐसे जो है दागी युवाओं से भी पूछताछ कर रही है जो हाल के दिनों में जेल से बाहर आए हैं। डीआईजी और एसएसपी स्वयं इस पूरे मामले की निगरानी कर रहे हैं। बच्चे की मौत के बाद ट्रैक्टर चला रहे किशोर को पीट पीट कर मार डाला। लोहरदगा जिले के बगड़ू थाना क्षेत्र के अरैया गांव में ट्रैक्टर के नीचे आने से एक बच्चे की मौत हो गई, जबकि ट्रैक्टर चला रहे एक किशोर को कुछ लोगों द्वारा पीट पीट कर मार डाले जाने का मामला प्रकाश में आया है। हालांकि किशोर की हत्या को लेकर फिलहाल कोई कुछ नहीं कह रहा है, लेकिन दबी जुबान से लोग इस मौत पर चर्चा कर रहे हैं। इस घटना में किशोर की मौत के पीछे मॉब लिंचिंग की आशंका को बल मिल रहा है। पुलिस मामले में मॉब लिंचिंग की बात से इनकार कर रही है, फिर भी पुलिस हर एक बिंदु पर जांच में जुट गई है। जिले के बगड़ू थाना क्षेत्र के अरैया गांव में एक बच्चे की और एक किशोर की मौत के बाद सवाल उठ रहे हैं। बच्चे की मौत ट्रैक्टर के नीचे आ जाने की वजह से होने की बात कही जा रही है, जबकि किशोर की हत्या किए जाने की बात कही जा रही है। पुलिस पूरे मामले की जांच में जुट गई है। बताया जाता है कि बगड़ू थाना क्षेत्र के अरैया गांव निवासी संजय प्रजापति का पुत्र विशाल प्रजापति पंद्रह वर्षीय गांव से लगभग दो किलोमीटर दूर निरहू टाण में मुन्ना उरांव के खेत में ट्रैक्टर से खेतों की जुताई कर रहा था। उसके ट्रैक्टर में नीरज साहू का पुत्र श्रेयांश साहू पांच वर्षीय बैठा हुआ था। इसी दौरान श्रेयांश ट्रैक्टर से नीचे गिर गया और वह जो है रोटावेटर में फंस गया, जिससे उसकी दर्दनाक रूप से मौत हो गई। इस घटना के बाद विशाल की बुरी तरह से पिटाई कर उसे ट्रैक्टर के टायर के नीचे डाल दिया गया, जिससे उसकी मौत हो गई। हालांकि विशाल को किसने मारा यह स्थिति स्पष्ट नहीं हुई है। लोग आपस में चर्चा कर रहे हैं कि विशाल की कई लोगों ने मिलकर हत्या की है। हालांकि पुलिस भी खुलकर कुछ नहीं कर रही है।
बाल संरक्षण आयोग के अध्यक्ष पहुंचे रांची, झारखंड से बच्चों के पलायन के लिए दिल्ली के अवैध प्लेसमेंट सेंटर को बताया जिम्मेदार। देश में बच्चों के साथ हो रहे दुष्कर्म और चाइल्ड लेबर की बढ़ती घटना को देखते हुए भारत सरकार की तरफ से लगातार कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। भारत सरकार द्वारा बच्चों पर होने वाले जुल्म को कम करने के लिए चलाए गए कार्यक्रमों की समीक्षा बैठक की जा रही है। इसी कड़ी में रविवार को रांची में कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। इस कार्यक्रम का नाम वत्सल भारत रखा गया है, जिसमें शामिल होने राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग के अध्यक्ष प्रियांक कानूनगो शनिवार को रांची पहुंचे। नाबालिग से सामूहिक दुष्कर्म के दो दोषियों को 25-25 वर्ष कारावास, 25-25 हजार रुपए जुर्माना। नाबालिग के साथ सामूहिक दुष्कर्म करने के मामले की सुनवाई करते हुए अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश प्रथम गुलाम हैदर की अदालत ने आरोपी सतगावां दोनैया निवासी मुख्तर अली पिता मोहम्मद मुस्लिम और सतगावां करचेता निवासी आदेश कुमार पिता किशोरी प्रसाद यादव को धारा तीन सौ छिहत्तर डी एक्ट में दोषी पाते हुए 25-25 वर्ष साश्रम कारावास की सजा सुनाई है। साथ ही दोनों आरोपियों पर पच्चीस पच्चीस हजार रुपए आर्थिक जुर्माना भी लगाया है। जुर्माने की राशि नहीं देने पर दोनों को दो दो वर्ष अतिरिक्त साश्रम कारावास की सजा भुगतनी पड़ेगी। खूंटी से पीएलएफआई के दो नक्सली गिरफ्तार। मुरहू थाना क्षेत्र के सुरुंदा मारंग टोली पथ में निर्माणाधीन पुल में कर्मियों के साथ मारपीट करने और वाहनों में तोड़फोड़ करने के आरोप में पुलिस ने पीएलएफआई के दो उग्रवादियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार किए गए उग्रवादियों में मुरहू के सांडी गांव निवासी बीर सिंह पूर्ति और बंदगांव थाना क्षेत्र के कुमान जाते बेड़ा निवासी जॉर्ज सांडी पूर्ति शामिल हैं।